हेलो दोस्तों, मैं हूं Vaibhav Sharma और Nurture classes के थ्रू आज हम जो हमारे NCERT के mcq हैं, Geography के mcq हैं, उसका आज हम 27 लेक्चर डिस्कस करेंगे, जिसमें हम डेली बेसिस की तरह 5 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे जो आपके वेरियस एग्जाम हैं उनके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होंगे और साथ ही साथ आपकी प्रैक्टिस भी होगी, जानने को भी मिलेगा। ठीक है, तो ये हमारा INSTAGRAM CHANNEL का लिंक है, ज्वाइन कर लीजिए, इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी आपको यहाँ पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपने क्वेश्चन के सिलसिला। तो ये है हमारा पहला क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है क्या कि द बराक रिवर, कौन सी? Barak. The Barak river is famous river. अब ये एक बहुत ही प्रसिद्ध रिवर है, प्रसिद्ध रिवर है, और ये कहाँ की है? अभी चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको बच्चों। पहला ऑप्शन दिया है वेस्टर्न घाट, पश्चिमी, पश्चिमी घाट, और दूसरा ऑप्शन है आपका ईस्टर्न घाट मतलब पूर्वी घाट, और तीसरा है सतपुड़ा हिल्स, सतपुड़ा जो माउंटेन्स हैं, हिल्स हैं, पहाड़ियां हैं, और लास्ट में आपके मणिपुर हिल्स। तो वीडियो को पॉज कीजिए और खुद से क्वेश्चन को अटेंड करने की कोशिश कीजिए। चलिए, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है क्वेश्चन, इजी क्वेश्चन है, वन लाइनर क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल है। और साथ ही साथ में अब हम स्टार्ट करने वाले हैं जिसमें हम आपको इंडिया की सारी रिवर्स के बारे में बताएंगे, उसकी ट्रिब्यूटरी कहाँ से सोर्स ऑफ पानी, कहाँ से अपना पानी गिराती हैं जाके, सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। आपको लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएगी, तो आप वहाँ पे जाके TELEGRAM CHANNEL पे देख लीजिएगा। ठीक है, तो चलिए बराक रिवर के बारे में देखते हैं, बराक रिवर क्या थी। ठीक है, तो ये है हमारी बराक रिवर। हम्म, बराक रिवर क्या है? बराक रिवर के बारे में अगर देखा जाए तो बराक रिवर आपकी 900 किलोमीटर ट्रेवल करती है। कहाँ से? मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम, असम, चार स्टेट में जाती है। मतलब ये मणिपुर से निकलती है, नागालैंड, नागालैंड से असम में, असम के बाद फिर मिजोरम में, मिजोरम के बाद फिर ये बांग्लादेश में घुस जाती है। ऐसे करके चलती है बराक रिवर। और ये कितना 900 किलोमीटर ट्रेवल करती है इन इंडिया। जब ये बांग्लादेश में एंटर करती है तो इसको जाना जाता है सुरमा नाम से। जैसे ये बांग्लादेश में एंटर करती है, यहाँ पे तो इसका नाम क्या है? बराक। और जैसे ही ये एंटर करती है यहाँ पे तो इसका नाम चेंज हो जाता है और नाम क्या हो जाता है? सुरमा एंड कुशियारा, बाद में इसे कुशियारा भी कहते हैं, और थोड़े फिर इसे कुशियारा भी कहते हैं, और फिर थोड़े आगे चलने के बाद इसका ही नाम मेघना हो जाता है, मेघना।
अब हम एक चीज और समझ लेते हैं। देखो क्या होता है कि यहां से आपका आती है गंगा। गंगा जैसी ही आपकी वेस्ट बंगाल में घुसती है तो उसका नाम बन जाता है भागीरथी। जब भागीरथी दोबारा आपकी एंटर करती है बांग्लादेश में तो उसका नाम बन जाता है, गंगा का नाम हो जाता है पद्मा। और ये जब पद्मा रिवर बांग्लादेश में जाती, इधर से आपकी क्या है, इधर से आपकी ये आ रही होती है आपकी क्या, ब्रह्मपुत्र रिवर। और ब्रह्मपुत्र रिवर जैसी एंटर करती है बांग्लादेश में तो इसका नाम बन जाता है जमुना, जमुना, इसका पद्मा, गंगा का पद्मा हो जाता है। जब जमुना और पद्मा बांग्लादेश में एक जगह मिलती हैं तो ये पद्मा ही नाम इसका रहता है। क्या नाम रहता? तब इसका नाम पद्मा ही रहता है। और पद्मा नाम रहने के बाद फिर आगे से जो बराक रिवर है ना, जिसका मिजोरम में, जिसका बांग्लादेश में नाम चेंज होके मेघना, सुरमा और मेघना हो जाता है, फिर ये मेघना रिवर जाके आगे कहाँ मिलती है, ये आगे जाके मिलती है बच्चों, इसमें जाके जो आपकी पद्मा रिवर है इसमें मिल जाती है। और फिर ये पद्मा रिवर, फिर इसका नाम आगे बन जाता है मेघना, मेघना ये रिवर है। फिर मेघना आगे जाके ये डेल्टा बना देती है, कहाँ, जिसे कहते हैं सुंदरबन डेल्टा। क्या कहते हैं? सुंदरबन डेल्टा। अब डेल्टा हम आपको बता चुके हैं क्या होता है कई बार। तो ये था रिवर सिस्टम पूरा। अब बराक रिवर निकलती कहाँ है? मिजोरम से निकल, मणिपुर से निकलती है, फिर नागालैंड, असम, मिजोरम, इसके बाद ये जाती है, एंटर करती है बांग्लादेश में, इसका नाम सुरमा हो जाता है, फिर इसका नाम कुशियारा भी हो जाता है, बाद में इसका नाम मेघना हो जाता है। फिर ये मेघना कहाँ पे मिलती है? पद्मा में मिलती है, पद्मा में मिलके फिर ये इसका नाम मेघना पड़ जाता है, फिर ये डेल्टा बना देती है सुंदरबन डेल्टा। और सुंदरबन डेल्टा की बात करें तो सुंदरबन डेल्टा अप्रॉक्स सेवेंटी परसेंट आपका बांग्लादेश में है और तीस परसेंट आपका इंडिया में है, ठीक है। और सबसे ज्यादा सुंदरबन डेल्टा में सबसे ज्यादा मैंग्रोव पाए जाते हैं, मैंग्रोव फॉरेस्ट होते हैं, जो मैंग्रोव मतलब क्या है, एक वेजिटेशन है, एज ए स्पीड ब्रेकर काम करती है, कोस्टल लाइन को बचाती है, सब कुछ है, और भी इसके बेनिफिशियल है, ठीक है। तो ये है आपकी क्या, तो बे ऑफ बंगाल में तो यहाँ पे एक तो चीज है, बराक रिवर किसी की ट्रिब्यूटरी नहीं है, यहाँ बांग्लादेश की ट्रिब्यूटरी नहीं है, वो ब्रह्मपुत्र की ट्रिब्यूटरी नहीं है। अब ब्रह्मपुत्र के बारे में भी देख लो तो ब्रह्मपुत्र क्या है, ब्रह्मपुत्र तिब्बत से निकलती है आपकी, तिब्बत से निकलती है। और जब ये तिब्बत से निकलती है तब इसका नाम सांगपो रिवर होता है, सांगपो, तब इसे सांगपो कहते हैं, सांगपो। और जब ये दिहांग यहाँ से अरुणाचल प्रदेश में घुसती है तो इसका नाम दिहांग हो जाता है, दिहांग। और जब ये असम में घुसती है तो इसका नाम ब्रह्मपुत्र हो जाता है। फिर वापस ये बांग्लादेश में घुसती है तो इसका नाम क्या हो जाता है, जमुना। तो ये था हमारा क्वेश्चन। अब हम आंसर देख लेते हैं क्वेश्चन का। क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, तो यहाँ पे क्या बनेगा, मणिपुर हिल्स। वेस्टर्न घाट की बात कर लेते हैं तो इंड भारत का जो ये पेनिनसुलर ये वाला जो पार्ट है, ये वाला, ये ये है आपका वेस्टर्न घाट, ये आपका वेस्टर्न घाट, और ये आपका ये वाला पार्ट है, ये आपका पूरा पार्ट है ईस्टर्न घाट, ईस्टर्न घाट और सतपुरा हिल आपको मध्य प्रदेश में मिलेंगी। यहाँ पे मध्य प्रदेश में सतपुरा और विंध्य के बीच में क्या जाती है आपकी नर्मदा रिवर फ्लो होती है, और सतपुरा के नीचे आपको आप तापी रिवर मिलेगी जो बे ऑफ खंभात में अपना जाके एस्चुरी बनाती, पानी गिरा देती है। तो सतपुरा हिल्स आपको हिल्स कहाँ मिलेंगी, जो हिल्स हैं ये आपको मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में मिलेंगी, एमपी और एमएच महाराष्ट्र में मिलेंगी। तो चलिए उम्मीद करता हूँ ये समझ। और ईस्टर्न घाट पे आपकी ज़्यादातर नदियां डेल्टा बनाती हैं, सारी नदियां डेल्टा बनाती हैं। वेस्टर्न घाट पे डेल्टा नहीं बनाती क्योंकि यहाँ mountain high slope steep slope होती है, तो नदियां डेल्टा नहीं बना पाती हैं, अपने साथ इतना सिल्ट भी नहीं लाती क्योंकि स्टोन एरिया से आती हैं। ठीक है, तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिली। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। ये रहा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है which among the following matches of peak with their corresponding ranges are correct. मतलब आपको माउंटेन हिल्स की जो पीक दी रखी है, हाईएस्ट जो सबसे ऊंची पीक होती है, देखो ये जैसे ये माउंटेन हिल्स है, एक माउंटेन रेंज है, अब माउंटेन रेंज में सबसे हाईएस्ट पीक ये हो गई, तो यही सब माउंटेन रेंज है, अरावली, नीलगिरी, अन्नामलाई, सतपुरा। पहले तो हम जानेंगे भारत में ये कहाँ कहाँ है, इसके बाद देखेंगे क्या इनकी जो ये जैसे गुरु शिखर अरावली की हाईएस्ट पीक है क्या, हाईएस्ट पीक मतलब सबसे ऊंचा पहाड़। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं आप समझ गए होंगे। तो चलिए वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद से अटेंड करने की कोशिश कीजिए। हम देखते हैं इसका आंसर क्या है। चलिए देखिए, ये रहा हमारा अरावली। अरावली अगर अरावली पे देखें, ये अरावली है। अरावली के बारे में जाने तो ये दुनिया की सबसे पुरानी फोल्ड माउंटेन रेंज है। द ये दुनिया की क्या है, सबसे पुरानी फोल्ड माउंटेन रेंज है। ये एक फोल्ड माउंटेन रेंज है, फोल्ड माउंटेन रेंज है, कैसी, the oldest, oldest of the world, world की सबसे पुरानी फोल्ड माउंटेन जिसे कहते हैं बलित पर्वत, बलित पर्वत। अब अरावली पर माउंटेन रेंज है ये ऐसी, ठीक है, ये आपकी गुजरात से चलती है, गुजरात के बाद ये आपको राजस्थान में, सबसे ज्यादा राजस्थान में लंबी ट्रेवल करती है, फिर हरियाणा, हरियाणा के बाद दिल्ली में आके आपकी फिनिश हो जाती है रायसीना हिल्स, जहां पे आपका प्रेसिडेंशियल हाउस, ये सारी चीजें हैं जो आपकी संसद है, पार्लियामेंट है, ये यहाँ तक ये आके स्लोप, ये स्टीप बहुत ज्यादा लो स्लोप हो जाती है और यहाँ पे फिनिश हो जाती है। तो कितने स्टेट में जाती है आपकी, गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, एक यूनियन टेरिटरी दिल्ली में जाती है। इसकी हाईएस्ट पीक अगर बात करें तो इसकी हाईएस्ट पीक गुरु शिखर है, गुरु शिखर है, जो कहाँ है, जो माउंट आबू में पड़ती है। कहाँ पड़ती है, माउंट आबू।
माउंट आबू एक जगह है और यहाँ पर क्या है, गुरु शिखर इसकी चोटी है, देखो जिसकी ऊंचाई कितनी है, ये है 1722 किलोमीटर। कितनी है? 1722 किलोमीटर आपकी है गुरु शिखर। अच्छा, जो साउथ वेस्ट मानसून है ये जब एंटर करती है इधर, तो यहाँ तो केरल वेरल में, यहाँ हमारे ये जो वेस्टर्न घाट है उसके वेस्टर्न पार्ट में तो बहुत बारिश करती है, लेकिन जब ये इधर गुजरात से घुसती है तो ये राजस्थान में बारिश नहीं होती, क्योंकि ये साउथ वेस्ट मानसून ऐसी चलती है। और ये क्या होती है, ये जो अरावली रेंज है उसके पैरेलल चलती है, तो क्लाउड्स हैं वो स्ट्राइक कर ही नहीं पाते हैं। अब जो साउथ वेस्ट मानसून है उससे सबसे ज्यादा बारिश आपकी कहाँ होती है, माउंट आबू में ही होती है, गुरु शिखर, क्योंकि सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर है, वहां से क्लाउड को टकरा जाते हैं जिससे बारिश हो जाती है। तो साउथ वेस्ट मानसून से जो बारिश होती है राजस्थान में वो माउंट आबू में होती है सबसे ज्यादा, ठीक है। अब ये समझ गए। और माउंट आबू में एक जैन मंदिर है जैसे दिलवाड़ा, दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहते हैं, ये माउंट आबू में ही मिलेगा आपको। तो चलिए दूसरा हम देखते हैं सतपुड़ा। सतपुड़ा आपकी कहाँ है? सतपुड़ा ये है, और सतपुड़ा कहाँ है आपकी, ये, ठीक है। चलिए, तो सतपुड़ा कहाँ है आपकी पड़ेगी, जो हम सतपुड़ा की बात करें, देखो ये है सतपुड़ा, ये कहाँ है आपकी, ये एमपी और महाराष्ट्र में है। कहाँ है? एमपी और महाराष्ट्र में है। कितनी ऊंची है? 1350, तेरह। इसकी हाईएस्ट पीक कौन सी है? डोडा, आ, वो धूपगढ़। अब इसकी हाईएस्ट पीक कौन सी है? इसकी हाईएस्ट पीक है धूपगढ़, जो सत्रह तेरह सौ पचास मीटर है, इतनी ऊंची है ये, ठीक है। अब सतपुड़ा रेंज के ऊपर एक विंध्या रेंज है, विंध्या रेंज और सतपुड़ा रेंज के बीच में आपकी एक रिवर फ्लो होती है, और जो पेनिनसुलर इंडिया की वेस्ट फ्लो रिवर में सबसे लंबी रिवर है जिसका नाम है नर्मदा। नर्मदा ये वे ऑफ खंबात में अपना पानी गिरा देती है, ठीक है, जो अमरकंटक के प्लेट्यू से निकलती है, अमरकंटक की जो पहाड़ी है वहां से निकलती है। अमरकंटक से तीन नदियां, एक सोन नदी भी निकलती है, महानदी भी निकलती है। सोन नदी यूपी में जाके गंगा में अपना पानी गिरा देती है, गंगा की ट्रिब्यूटरी है वो बिहार के पास जाके, और जो महानदी है वो कटक में जाके अपना क्या बनाती है, उड़ीसा के कटक में जाके अपना डेल्टा बना देती है। एक नर्मदा रिवर निकलती है, और नर्मदा रिवर क्या है, ऊपर विंध्यन रेंज माउंटेन है, नीचे सतपुड़ा माउंटेन रेंज, इनके बीच से जाती है नर्मदा रिवर। और ये पेनिनसुलर इंडिया की सबसे बड़ी वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, ठीक है, वेस्ट फ्लोइंग रिवर सबसे बड़ी वेस्ट फ्लोइंग रिवर है। और पूरे पेनिनसुलर इंडिया की देखे जाए तो सबसे बड़ी गोदावरी है, गोदावरी के बाद आपकी कृष्णा आती है, फिर तीसरे नंबर पे आपकी नर्मदा आती है, ठीक है। तो चलिए इसके नीचे जस्ट तापी रिवर है, ठीक है, वो भी आपकी वेस्ट फ्लोइंग रिवर है। तो इसकी सबसे ऊंची हाईएस्ट पीक क्या हो गई, धूपगढ़ हो गई। कहाँ है, मध्य प्रदेश में है ये आपकी। और जो माउंटेन रेंज है ये आपकी कहाँ पे है, ये माउंटेन रेंज आपकी मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में है। अन्नामुड़ी देखें आप, साउथ इंडिया के देखें, साउथ इंडिया में जाएं तो देखो एक तो आपकी ऊपर पड़ेगी नीलगिरी हिल्स। अब नीलगिरी हिल्स, नीलगिरी हिल्स, नीलगिरी हिल्स में आपको क्या सबसे हाईएस्ट पीक आपको मिलेगी, डोडा बेटा, डोडा बेटा, अब डोडा बेटा के नीचे आपको अन्नामुड़ी मिलेगी। अन्नामुड़ी में आपको सबसे हाईएस्ट पीक कौन सी मिलेगी? आपको सबसे हाईएस्ट पीक मिलेगी अन्नाईमुड़ी। कौन सी मिलेगी आपको? अन्नाईमुड़ी, अन्नामला हिल्स की है। और अन्नामला हिल्स है दुनिया मतलब पेनिनसुलर इंडिया की, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है अन्नामुड़ी। और किसका पार्ट है? अन्नामली हिल्स की, ठीक है। इसके जस्ट नीचे जाएंगे तो आपको कार्डमम हिल्स मिलेगी। देखो सबसे नीचे आपको अगस्त कार्डमम हिल्स मिलेंगी, इलायची की पहाड़ियां मिलेंगी। उसके नीचे आप जाएंगे अगस्त्य हिल्स मिलेगी आपको, ठीक है, अगस्तमलाई हिल्स मिलेंगी। तो देखिए अगर हम बात करें अब ऑप्शन की, देखो ये है गुरु शिखर, कहाँ मिलेगी? राजस्थान में। Heat point Aravalli range is rise in elevation 1722 metre ऊंची है। Doddabetta highest mountain range Nilgiri जो छब्बीस सौ सैंतीस मीटर है, और इसके बाद छब्बीस सौ सैंतीस मीटर है। और वहीं आपकी अन्नामुड़ी है वो छब्बीस सौ पचानवे मीटर है। तो ये अन्नामुड़ी ये है जो आपकी ये साउथ इंडिया, साउथ इंडिया या आप पेनिनसुला इंडिया कह सकते हो, साउथ इंडिया की सबसे ऊंची चोटी है, सबसे हाईएस्ट पीक है, हाईएस्ट पीक है सबसे। सेकंड नंबर पे आपकी डोडा बेटा आ जाती है जो 26 and 30, 26 and 37 metre है। और इसके बाद आपकी धूपगढ़ किसकी है? धूपगढ़ आपकी सतपुड़ा रेंज है मध्य प्रदेश में 1350 मीटर है। ये आपने मैप पे देख लिया। तो देखो गुरु शिखर कहाँ है? गुरु शिखर आपकी अगर देखा जाए तो कहाँ है? अरावली है, सही है। धूपगढ़ आपकी नीलगिरी में है, धूपगढ़ डोडा बेटा आपकी नीलगिरी है। और ये कहाँ नीलगिरी जो माउंटेन रेंज है ये आपकी तीन जगह पाया जाता है, एक केरला, कर्नाटका और एक आपका तमिलनाडु। और नीलगिरी का यही है डोडा बेटा, हाईएस्ट पीक है। इसकी ऊंचाई कितनी है? इसकी ऊंचाई है छब्बीस सौ सैंतीस मीटर। ठीक इसे अन्नामुड़ी जिसकी ऊंचाई है छब्बीस सौ पचानवे मीटर। और ये पेनिनसुला इंडिया जो प्रायद्वीपीय भारत है, नीचे वाला पार्ट या साउथ इंडिया है, उसकी सबसे ऊंची हाईएस्ट पीक है अन्नामुड़ी अन्नामली। और धूपगढ़ आप देख ही चुके तेरह सौ पचास मीटर ऊंची है। तो ऑप्शन हमारा क्या बनेगा? ठीक है, अच्छा एलिमिनेशन लगा सकते हैं। गुरु शिखर तो सब में ही है, सही है। डोडा बेटा नीलगिरी, अगर अब इनमें से कंफ्यूजन होगा, अन्नामुड़ी आपको सबसे पता पता है तो तीसरा तो सब में है, तो ये आपका एलिमिनेट हो जाएगा। आप बचे ये, अब दो को आपको करेक्ट देखना पड़ेगा, चार को, अब चार सब में है तो आप ऑप्शन निकाल ले जाएंगे। बाकी एलिमिनेशन लग सकता है लेकिन थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा एलिमिनेशन इसमें लगना। तो चलिए उम्मीद करता हूँ ये आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा, आपने अटेंड किया होगा, खुद से करने की कोशिश किया करिए। बाकी तो हम बता ही देते हैं, और बाकी और भी सारे ऑप्शन जो भी इंफॉर्मेशन है इनसे रिलेटेड वो आपको गेन करा देते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है लक्कादीप, जिसे अब क्या कहा जाता है? लक्षद्वीप, लक्षद्वीप।
लक्काद्वीप, लक्षद्वीप कहा जाता है। और ये मिनिकॉय क्या है, ये लक्षद्वीप आइलैंड का ही जो आइलैंड, एक लक्षद्वीप क्या है, ये भारत की एक अरेबियन सी में एक आइलैंड स्टेट है, मतलब यूनियन टेरिटरी है। और जो मिनिकॉय है वो लक्षद्वीप आइलैंड का ही एक आइलैंड है, एक पार्ट है, ठीक है, ये भारत का ही। लेकिन ये कह रहे हैं are separated by the which of the following eight degree channel. अच्छा, ये जो चैनल है ये क्या है, ये लैटिट्यूड है, लैटिट्यूड जिन्हें हम कहते हैं अक्षांश, जो कैसे हॉरिजॉन्टली डिवाइड करते हैं किसको, अर्थ को। इमेजिनरी लाइन है ये, काल्पनिक रेखाएं हैं, कहीं अर्थ पे ड्रॉ नहीं है, हमने अपनी सुविधा के लिए इनको ड्रॉ किया है, बस समझ सके मैं आपको, ठीक है। तो Laccadive island and Minicoy are the separated by which of the following, तो आपको बताना है eight degree channel, nine degree channel, thirteen degree channel and none of these है। तो वीडियो को पॉज कीजिए, आप क्वेश्चन को खुद से अटेंड करने की कोशिश कीजिए। तो उम्मीद करता हूं आप क्वेश्चन समझ गए होंगे, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन क्या है देख लिया आपने, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये है हमारा प्यारा भारत। ये अब प्यारे भारत में अगर हम चलें तो देखें, ये आपको अरेबियन सी मिलेगा, इंडियन ओशन का पार्ट है। इधर आपको बे ऑफ बंगाल मिलेगा, जो आपका किसका, ये भी इंडियन ओशन का पार्ट है। नीचे आपका लक्का सी और ये आपका मन्नार की खाड़ी, ये सारी चीजें मिलेगी। ये पूरा इंडियन ओशन है, ठीक है। इंडियन ओशन में देखें तो अरेबियन सी में भारत का एक आइलैंड कंट्री है, आइलैंड सॉरी आइलैंड स्टेट है, यूनियन टेरिटरी है, जिसका नाम है लक्षद्वीप, जिसे लक्ष लक्षद्वीप बोलते हैं और लक्काद्वीप भी बोलते हैं। अब देखिए यहाँ कहीं से आपकी पास होती है क्या, इक्वेटर, जिसे विषुवत रेखा बोलते हैं, भूमध्य रेखा, ये कितने जीरो डिग्री से पास है। अब जीरो डिग्री से इंडिया क्या है, इंडिया आपका नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है। इंडिया, ये जो इंडिया है आपका नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है। ये सारी चीजें दिमाग में रखो क्योंकि छोटी छोटी चीजें हैं, इन पे क्वेश्चन स्टेटमेंट बन जाते हैं, की पॉइंट्स हैं ये टाइप के। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, अब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में तो लॉजिकल थोड़ा ऊपर जाओ, जब आप जीरो डिग्री से ऊपर जाएंगे तो आप धीरे धीरे देखो ऊपर जाएंगे तो आपका जीरो से one two three four five पहले आएगा। अब वन टू आप जानते हो मालदीव नीचे है, तो मालदीव और मिनिकॉय फिर आपका लक्षद्वीप पड़ता है ऊपर, ठीक है। तो देखो ये मिनिकॉय है लक्षद्वीप का ही पार्ट। अब देखो मालदीव और मिनिकॉय के बीच में आपका कितना डिग्री, एट डिग्री चैनल है। अब जैसे ऊपर बढ़ोगे तो मिनिकॉय लक्षद्वीप के बीच में आपका कितना नाइन डिग्री चैनल है, ठीक है। और जैसे इधर देख लो कार निकोबार, वो अंडमान और निकोबार दो आइलैंड है, तो अंडमान और निकोबार के बीच में आपका कितना टेन डिग्री चैनल है। वैसे ये क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्वेश्चन को समझ गए होंगे कैसे है। एक बार और देख लो, ये आपका मिनिकॉय आइलैंड है, ये किसका पार्ट है, ये लक्षद्वीप का ही पार्ट है। मिनिकॉय और लक्षद्वीप के बीच में कौन सा डिग्री चैनल है, ये चैनल है जिसे लैटिट्यूड बोलते हैं, ये लैटिट्यूड ही है, ठीक है। हॉरिजॉन्टली डिवाइड करती है जिसे अक्षांश कहते हैं।
फिर आपका मालदीव एक कंट्री है, एक आइलैंड आर्किपेलागो कंट्री है, और इसके बीच में क्या है, इसके बीच में 8 डिग्री लैटिट्यूड आपको देखने को मिलेगा। ये आपका लक्षद्वीप है। चलिए, तो उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आप समझ गए होंगे। तो कितने डिग्री चैनल से सेपरेट होता है मिनिकॉय? तो मिनिकॉय आपका सेपरेट होता है 9 डिग्री चैनल। 8 डिग्री चैनल से क्या होता है? 8 डिग्री चैनल से आपने देखा मिनिकॉय और एंड मालदीव, मालदीव आपका सेपरेट होता है। 13 डिग्री चैनल ऊपर है बहुत ज्यादा। 10 डिग्री चैनल आपने और देखा था, 10 डिग्री चैनल से क्या होता था आपका? अच्छा, एक बार मैप पे देख लेते हैं इसको अच्छे से। और तो ये देखो, ये रहा हमारा प्यारा भारत। अगर प्यारे भारत को जूम किया जाए तो बे ऑफ बंगाल में जाएंगे, बे ऑफ बंगाल में हमारा एक आइलैंड है, अब उसे कहते हैं क्या, अंडमान एंड निकोबार। ये है हमारा अंडमान निकोबार, ये अंडमान निकोबार सी है। तो यहाँ पे देखेंगे ये अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है। तो ये वाला जो पार्ट दिख रहा है आपको, ये वाला पार्ट लिटिल अंडमान और इसके बीच में, तो लिटिल अंडमान और साउथ अंडमान के बीच में एक पासेज है जिसे डंकन पास कहते हैं, और लिटिल अंडमान और टोम्बोलो, तो ये क्या है, टैमालू, टैमालू ये पूरा कार निकोबार है। तो इसके बीच में जो है 10 डिग्री चैनल है। तो उम्मीद करता हूं आप समझ गए होंगे, ठीक है। ये और इधर आएंगे तो आपका ये लक्षद्वीप पड़ेगा, लक्षद्वीप का ये माले, ये क्या है, माले किसकी, मालदीव की कैपिटल है, ठीक है। ये एक आर्किपे आइलैंड कंट्री है, बहुत सारे आइलैंड से मिलके बनी है। तो उम्मीद करता हूं आप समझ गए होंगे। चलिए वापस अपने क्वेश्चन पे आते हैं। ये रहा हमारा सवाल, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अच्छा, लक्षद्वीप के बारे में थोड़ा जान लो। तो लक्षद्वीप क्या है, अभी इसको एक सबसे छोटी आइलैंड यूनियन टेरिटरी है, the smallest union territory of the, कितने 36 आइलैंड हैं इस पे, 36 आइलैंड से मिलके बनी है लक्षद्वीप, ठीक है। और सबसे छोटी यूनियन टेरिटरी है। और हम बात करें इसकी तो कितना क्या है इसका, इसे अभी भारत का एक यूनियन टेरिटरी घोषित किया गया। 100% किसके, 100% जैविक खेती के लिए, बायो फर्टिलाइजर मतलब जो यहाँ पे जैविक खेती, बायो एग्रीकल्चर के लिए, कि यहाँ पे कोई भी केमिकल फर्टिलाइजर या कोई भी खेती के लिए यूज नहीं होते हैं, ये सारी चीजें हैं, ठीक है। तो ये था लक्षद्वीप के बारे में। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा arrange the following tributaries. Tributary मतलब सहायक नदियां, सहायक नदी किसकी, ब्रह्मपुत्र की। अब ब्रह्मपुत्र रिवर के बारे में थोड़ा जानना पड़ेगा हमें, क्या है, फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट। हमें ईस्ट टू वेस्ट बताना, ईस्ट टू वेस्ट किधर हुआ, ईस्ट टू वेस्ट इधर हुआ, ये डायरेक्शन हुई ईस्ट से वेस्ट। तो हमें ये चार नदियां दी गई हैं, ये कहा गया ये चारों नदियां हैं, ये अपना पानी ब्रह्मपुत्र रिवर में गिराती हैं, मतलब ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियां हैं। तो इनको आपको ईस्ट टू वेस्ट लगाना है।
गुड। नीचे ऑप्शन दिए गए हैं चार आपके, three two one, one two three, three जो, जो भी। ओके, तो चलिए मैप पे फिलहाल देख लेते हैं। क्वेश्चन आप अच्छे से समझ गए होंगे। अगर आपने नदियों के बारे में अगर पढ़ा होगा इससे पहले तो आप इस क्वेश्चन को अच्छे से अटेंड कर लेंगे, उम्मीद करता हूं। तो चलिए देखते हैं ब्रह्मपुत्र रिवर के बारे में, ईस्ट टू वेस्ट कितनी क्या क्या सहायक नदियां हैं, क्या है। पहले तो हम ब्रह्मपुत्र मैप पे देखते हैं। ये है हमारी ब्रह्मपुत्र रिवर, ठीक है, जिसे हम कहां से निकलते हैं, ये निकलती है आपकी ब्रह्मपुत्र रिवर है, वो आपकी कहां से निकलती है, वो आपकी निकलती है असम से, वो तिब्बत से, तिब्बत से निकलती है ब्रह्मपुत्र रिवर। और जब जैसे ये तिब्बत से निकलती है तो ये क्या है, ये अपना डेल्टा बनाती है। कहाँ पे, बे ऑफ बंगाल में। अब तिब्बत से जब ये नदी निकलती है तो इसका नाम होता है सांगपो, सांगपो रिवर कहते हैं इसे चाइना में। सांगपो रिवर जब धीरे धीरे ट्रेवल करती है वेस्ट की तरफ और फिर ये क्या करती है, टर्न ले लेती है और टर्न लेके साउथ वेस्ट की तरफ फ्लो होने लगती है। और फिर ये भारत की एक वो स्टेट है Arunachal Pradesh, north, north east state है अरुणाचल प्रदेश, वहां ये दिहांग गॉर्ज, गॉर्ज मतलब एक पास होता है, वहां से ये पास होते हैं, एंटर करती है अरुणाचल प्रदेश में, तब इसका नाम चेंज हो जाता है। अरुणाचल प्रदेश में इसका नाम क्या हो जाता है बेटा, इसका नाम दिहांग हो जाता है, दिहांग रिवर। और जब ये दिहांग रिवर पास करती है आपकी कहाँ पे, जब ये दिहांग रिवर पास आपकी असम में करती है तब इसका नाम ब्रह्मपुत्र हो जाता है। असम के बाद ये रिवर जब बांग्लादेश में पास करती है तो इसका नाम जमुना हो जाता है। इससे पहले क्वेश्चन में हम डिस्कस कर चुके हैं। हम आज इसकी ट्रिब्यूटरी के बारे में देखेंगे, इसकी ट्रिब्यूटरी कौन सी है। तो ये तो मैप है, देखो सबसे अगर राइट ट्रिब्यूटरी लेफ्ट ट्रिब्यूटरी देखी जाए तो इसकी दिहांग रिवर, दिहांग रिवर के बाद इसकी लोहित, और लोहित के बाद दिवांग, दिवांग के बाद लोहित, और लोहित के बाद नीचे आपकी ये देखो सुबनसिरी रिवर है, और ये आपकी धीरे धीरे मानस, ये तीस्ता, ये सारी रिवर आ जाती है। ठीक है, तो ऑप्शन में हमारा क्या था, मानस, धनसिरी, लोहित, तीस्ता। मानस, धनसिरी, लोहित, तीस्ता। तो धनसिरी रिवर भी देखेंगे और मानस रिवर इधर से आती है, लोहित देखो ये मैप रहा, इधर कहीं से आती है ये नदी, और जैसे ही यहाँ पे एंटर करती है ये ऐसे करके, ये तो आपकी ब्रह्मपुत्र रिवर है, फिर ये गंगा में मिल जाती है। और यहाँ पे ये मेघ, ये बराक रिवर आपने देखी थी अभी हमने पढ़ाया था, ये मेघना जिसे कहते हैं, और ये यहाँ जाके डेल्टा बना देती है। ये तो इसका स्ट्रक्चर है। इसे यहाँ पे सांगपो कहते हैं, सांगपो, सांगपो रिवर। जब ये दिहांग गॉर्ज से, ये यह क्या है, ये दिहांग, दिहांग गॉर्ज है, गॉर्ज है जिसे दर्रा भी कहते हैं, यहाँ से पास होती है। और यहीं पे नामचा बरवा पर्वत है जो आप कह सकते हो नॉर्थ इंडिया के जो नॉर्थ ईस्ट मतलब ईस्टर्न सबसे हाईएस्ट पीक है। इसके बाद आप अरुणाचल प्रदेश में जब घुसती है इसका नाम हो जाता है दिबांग। और जैसे ये रिवर आपकी ब्रह्मपुत्र यहाँ असम में घुसती है तो इसका नाम हो जाता है ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र। ठीक है, अभी और इसके बारे में जानेंगे, फिलहाल तो आप इतना देखो। ब्रह्मपुत्र में दो नदियां मिलती हैं, यहाँ से एक रिवर आती है आपकी अरुणाचल प्रदेश से जिसका नाम है दिबांग, दिबांग रिवर। फिर यहीं से एक रिवर आती है आपके असम में मिलके मिलती है जिसका नाम है लोहित। नीचे से आपकी एक रिवर आती है यहाँ से और ये जाती है धनसिरी जिसका नाम है क्या है, धनसिरी। और यहाँ से आपकी मेघालय से एक रिवर आती है यहाँ पे मिल जाती है जिसका नाम है कोपिली, कोपिली। ऊपर अगर देखें तो आपकी एक रिवर ऐसे करके आती है जिसका नाम है सुबनसिरी, सुबनसिरी। फिर आपकी एक इधर से आती है ट्रांसबाउंड्री रिवर जिसका नाम है कामेंग, ये ट्रिब्यूटरी है इसकी। फिर आपकी एक रिवर और आती है नीचे से, इसका नाम है मानस, और यही मानस क्या है, यहाँ पे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है एक, ठीक है, टाइगर रिजर्व भी, मतलब एलिफेंट सबसे ज्यादा पाए जाते हैं, मतलब जो भी है यहाँ पे एलिफेंट पाए जाते हैं, असम में है ये, यहाँ पे, यहाँ अरुणाचल प्रदेश असम की बॉर्डर पे असम में है। इसके बाद आपकी सिक्किम से निकलती है एक आपकी तीस्ता रिवर, यहाँ से निकलती है, ट्रांस बाउंड्री रिवर कही जाती है। और ये क्या करती है, ये आपकी एंटर करती है कहाँ पे, बांग्लादेश में, और बांग्लादेश में जाके आपकी मिल जाती है ब्रह्मपुत्र में। तो ब्रह्मपुत्र की ट्रिब्यूटरी हुई जिसका नाम है तीस्ता रिवर। ठीक है, तो ये तो हो गई। अब ऑर्डर में अगर देखा जाए तो सबसे पहले लोहित पड़ेगी, इसके बाद धनसिरी पड़ेगी, इसके बाद मानस पड़ेगी, इसके बाद तीस्ता। तो हमारा क्वेश्चन सॉल्व हम अगर करें तो क्या देखें, सबसे पहले आपकी क्या पड़ेगी, लोहित पड़ेगी, मतलब तीन नंबर पहले पड़ेगा। इसके बाद आपकी क्या पड़ेगी बेटा, इसके बाद पड़ेगी धनसिरी, मतलब दो नंबर पहले पड़े फिर पड़ेगा, फिर आपकी मानस पड़ेगी वन पड़ेगा, फिर आपकी चार। तो बत्तीस चौदह, देखो बत्तीस चौदह, ए ऑप्शन इज करेक्ट। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। अच्छा, अब इसका बाद थोड़ा देख लो, ब्रह्मपुत्र जब असम में होती है तो असम में एक आइलैंड, रिवर आइलैंड बनता है, एक रिवर आइलैंड देखने को मिलता है, रिवर आइलैंड, जिसे नाम है माजुली। क्या नाम है जिसका, माजुली।
माजुली, माजुली ये एक रिवर आइलैंड है, रिवर आइलैंड है। ये दुनिया का सबसे बड़ा रिवर आइलैंड है, वर्ल्ड का लार्जेस्ट रिवर रिवर आइलैंड। मतलब ये समझ लो कि जो ब्रह्मपुत्र रिवर है उसकी एक ऐसे करके दो शाखाओं में बढ़ जाती है वो असम में जाके, क्योंकि फ्लड जोन एरिया है ना पूरा, तो यहाँ पे ये पूरा आइलैंड क्षेत्र हो जाता है। यही है आपका माजुली आइलैंड, ये दुनिया का सबसे बड़ा रिवर आइलैंड है, भारत में है, ब्रह्मपुत्र रिवर पे, असम में। ठीक है, चलो एक इंफॉर्मेशन और मिल गई यहाँ पे। तो चलिए उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, आपने अच्छे से अटेंड किया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन, और ये है वर्ल्ड मैप पे। वर्ल्ड मैप इस क्वेश्चन है, अरेंज करना है सी को फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट, मतलब इस डायरेक्शन में। पहले बात तो आपको पता होने चाहिए जी सी दिए गए हैं, Celebes Sea, Java Sea, Solomon Sea, Arafura Sea. तो पहली बात तो आपको पता होना चाहिए ये किस ओशियन का पार्ट है, या एक ओशियन का पार्ट है या कई सारे ओशियन का पार्ट हैं, या जो भी है। इनको वेस्ट टू ईस्ट आपको अरेंज करना है। तो आपने अगर वर्ल्ड मैप को अच्छे से देखा होगा, जाना होगा, तो आप शायद इस क्वेश्चन को अटेंड कर ले जाएं, क्योंकि आज ज्यादातर यूपीएससी स्टेट पीसीएस में इस टाइप के क्वेश्चन फ्रेम हो जाते हैं, होते हैं और होते आए हैं। तो चलिए देखते हैं हम अपने मैप पे। तो मैप पे चलें सबसे पहले तो हम देखेंगे क्या सी के बारे में। तो देखो ये हमारा प्यारा भारत, भारत से अगर हम थोड़ा ई साउथ ईस्ट की तरफ चलें तो साउथ ईस्ट की तरफ नीचे देखेंगे, नीचे आपको कुछ आइलैंड टाइप की कंट्री मिलेंगी, जहां पे आपको इंडोनेशिया और बोर्नियो आइलैंड, फिलीपींस और आपको Papua New Guinea, Solomon island, ये सारी कंट्री मिलेंगी। ठीक है, तैमूर। तो यहीं पे अगर हम थोड़ा जूम आउट करें तो देखेंगे कि सबसे इधर आपका पड़ेगा जावा सी। जावा सी क्या है आपका? बोर्नियो आइलैंड और जो नीचे इंडोनेशिया, इसके बीच में है। मतलब बोर्नियो आइलैंड, बोर्नियो आइलैंड का पार्ट जो है ना वो मेजर पार्ट है जो इंडोनेशिया, वो भी, तो मतलब ये चारों तरफ से इंडोनेशिया से ही कवर है जावा सी। और ये जावा सी क्या क्यों नाम पड़ा? क्योंकि इंडोनेशिया का ये जो नीचे वाला आइलैंड दिख रहा है ये पूरा, ये आपका जहाँ पे जकार्ता है, इसकी कैपिटल, अभी इसकी कैपिटल चेंज हो रही है, जकार्ता से कहीं दूसरी जगह शिफ्ट हो रही है, तो यहाँ पे क्यों, क्योंकि क्लाइमेट की चेंज के कारण क्या है, ये सबमर्ज हो रहा है धीरे धीरे, ठीक है। तो इसके नाम पे इसका नाम जावा सी पड़ा। जावा सी के अब थोड़ा सा हम वेस्ट की ईस्ट की तरफ चलेंगे तो आपको क्या मिलेगा, ऊपर की तरफ अगर हम देखेंगे जावा सी से थोड़ा हम जाएंगे नॉर्थ ईस्ट की तरफ, नॉर्थ ईस्ट की तरफ हम देखेंगे क्या मिलेगा, हमें स्लेब सी मिलेगा। और स्लेब सी क्या है बेटा, नीचे बोर्नियो आइलैंड और नीचे आपका जो ये पूरा इंडोनेशिया है और ऊपर आपका पूरा फिलीपींस है, फिलीपींस से घिरा पड़ा है और इधर आपका पूरा पैसिफिक ओशन। अच्छा, ये सारे पैसिफिक ओशन का पार्ट है, ठीक है। तो स्लेब सी मिलेगा, स्लेब सी के ऊपर आपको सुलू सी मिलेगा और फिर स्लैब सी से आप जस्ट नीचे थोड़ा आएंगे तो बंदा सी, और फिर आपको अराफुरा सी मिलेगा। अराफुरा सी आपका इंडोनेशिया, ये वाला जो पार्ट है, ये पूरा आइलैंड पपुआ न्यू गिनी नहीं है, ये, ये लाइन दिख रही है आपको, एक ये लाइन, इसके वेस्ट में आपको मिलेगा इंडोनेशिया, इसके ईस्ट में आपको मिलेगा पपुआ न्यू गिनी। इंडोनेशिया है वो तेरह हजार आइलैंड से मिलकर बनी है, दुनिया का सबसे बड़ा आर्कीपेलागो कंट्री है। आर्कीपेलागो कंट्री किसे कहते हैं, छोटे छोटे आइलैंड से मिलकर जो कंट्री बनती है उसे आर्कीपेलागो कहते हैं। तो अराफुरा सी, अराफुरा सी के थोड़ा ईस्ट में चलेंगे तो आपको सोलोमन सी मिलेगा। और ये आपके आइलैंड जो छोटे छोटे दिख रहे हैं ये सोलोमन आइलैंड है, ये एक कंट्री है और इसके ऊपर ये पपुआ न्यू गिनी आपको मिलेगा। तो उम्मीद करता हूँ ये आप मैप पे आपको समझ में आया होगा, आपने अच्छे से देखा होगा। ये सारे किसके पार्ट हैं, ये सारे पैसिफिक ओशन का पार्ट है। अगर हम जूम इन करें तो देखो ये सारा क्या है, ये पूरा पैसिफिक ओशन है। ये आपको डॉटेड ये जिगजैग लाइन दिख रही है, इंटरनेशनल टाइम लाइन है, ठीक है। और ये आपकी जो डॉटेड दिख रही है हॉरिजॉन्टली, ये आपकी इक्वेटर है। तो चलिए बैक टू द क्वेश्चन. तो अब हम अपने सवाल पे आते हैं। तो सबसे पहले आपको कौन सा दिखाता, जावा सी दिखाता मैप पे, ठीक है। फिर आपको कौन सा दिखाता, आपको स्लैब सी दिखाता। फिर आपको कौन सा दिखाता, फिर आपको दिखाता अराफुरा सी। इसके बाद आपको सबसे लास्ट में दिखाता सोलोमन सी। तो आपका आंसर क्या बनेगा, टू वन फोर थ्री। तो two one four three D option is correct. तो देखिए, देखिए ये जावा सी है आपका, ये आपका स्लैब सी है, ये आपका अराफुरा सी है, ये आपका सोलोमन सी है। चलिए उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। तो आज के ये पांच क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण थे, काफी जानकारी आपको मिली होगी। क्वेश्चन के अलावा भी जानकारी, क्योंकि वो भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन को करना भी आना चाहिए, एलिमिनेशन मेथड है, बहुत सारी चीजें हैं। और जो उसके अलावा भी जानकारी है उसको भी नोट डाउन करिए अपने नोट्स पे, जो भी है जैसे भी है जानने की कोशिश कीजिए, जो आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अच्छा, इस वीडियो की जो लिंक है और जो पीडीएफ है आपको इस TELEGRAM CHANNEL पर प्रोवाइड कर दी जाएगी। ये हमारे INSTAGRAM CHANNEL की लिंक है, यहाँ पे डेली बेसिस पे क्विजेज और आपको इन्फॉर्मेशन जो भी है करंट बेसिस पे मिलती रहेंगी, तो ज्वाइन कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लिंक दी गई है, ठीक है। तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते रहिएगा। तो चलिए इसी नोट पे हम अपने वीडियो को फिनिश करते हैं। God bless you all and जय हिंद।